नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे LIC के आईपीओ के बारे में और ये एक्चुअली आईपीओ होता क्या है और LIC के आईपीओ का हर जगह हर गली मोहल्ले में क्यों जिक्र चल रहा है। क्या दोस्तों इसके जो LIC के आईपीओ हैं क्या नॉर्मल इंसान खरीद पाएंगे, क्या बात करें फिर एक अपर मिडिल क्लास ही इसे खरीद पाएंगे? बहुत सारे सवाल है, कोशिश करेंगे मैक्सिमम आपके क्वेश्चन के जवाब इसी वीडियो में दे देते। सबसे पहले बात करें दोस्तों ये आईपीओ क्या होता है। आईपीओ ये होता है initial public offering. That means ये है कि किसी भी सरकारी कंपनी या प्राइवेट कंपनी तब कोई आईपीओ में इन्वेस्ट करती है। डैट मीन्स ये है कि वो अपनी हिस्सेदारी, जैसे कि उसे लग रहा है कि हाँ मैं मेरी कंपनी की वैल्यूएशन 200 करोड़ है तो वो 50 करोड़ रुपए आईपीओ में लगा दे, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। इसकी एक पार्टिकुलर वीडियो बनाएंगे, वहां पे आपको ज़्यादा अच्छा समझ में आ पाएगा। तब तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। तो वहाँ से ए, अपनी वैल्यूएशन लगा दी और वहाँ पे अपने आईपीओ के मतलब शेयर के प्राइस सिलेक्ट कर दिए और वहाँ पे 50 करोड़ रुपए लगाए। लोग ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं, इन फ्यूचर लगता है कि हाँ यार कंपनी बहुत ज़्यादा ऊपर जाएगी और जो इसकी वैल्यूएशन है वो भी ऊपर जाएगी, तो वहाँ पे लोग अपना इन्वेस्ट कर लेते हैं और जो उसके 50 करोड़ है तो डैट मीन्स 50 करोड़ कि उसके शेयर हो गए। जैसे जैसे शेयर कम होते रहते हैं मार्केट में वैसे वैसे उसके प्राइस हाइक होते रहते हैं। तो इसलिए 50 करोड़ से एक्सपेक्टेशन लगाई जाती है कि हाँ दो सौ ढाई सौ करोड़ रुपए लेके आ सकते हैं आईपीओ के द्वारा। डैट मीन्स यही LIC के साथ चल रहा है कि हाँ जो पैसा लगाया जा रहा है, कितना पैसा निकाला है, सब कुछ आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों बात करें कि क्या हम इसे स्टॉक जो LIC के आईपीओ आएंगे तो उसे हम खरीद पाएंगे स्टॉक मार्केट से या किसी अनदर एप्लीकेशन से भी। तो दोस्तों मैं जो प्रेफरेंस कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने जो एक्चुअली डेटा देखा वो देखा पेटीएम स्टॉक, जो कि दोस्तों बहुत ज़्यादा अच्छे एप्लीकेशन, आप किसी भी शेयर मतलब शेयर मार्केट के शेयर ले सकते हैं किसी भी कंपनी के, लाइक LIC हो गए या आप किसी भी कंपनी के। लेकिन दोस्तों बात करूं मैं जो इसकी रिलीजिंग डेट है, कब से आप इसे खरीद पाएंगे, वो भी सवाल बनता है। जैसे कि दोस्तों बात करूं मैं LIC के आईपीओ जो इसका प्राइस रखा गया है वो कितना रखा गया है, तो यहाँ पे जो इसका प्राइस है वो थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है, नौ सौ दो रुपये से लेके नौ सौ उनचास रुपये तक इसका bond and size share size रखा गया है। तो दोस्तों इसकी में आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितनी कर पाएंगे, तो दोस्तों मिनिमम बात करूं मैं कम से कम आप कितना पैसा इसमें लगा पाएंगे, तो जो स्टार्ट किया है बॉन्ड वो किया है चौदह हज़ार दो सौ पैंतीस रुपये आपको मिनिमम खर्च करने होंगे। ऐसा नहीं है कि आप LIC का एक शेयर या मैं बात करूँ एक आईपीओ खरीद ले, तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाएगा दोस्तों। जो आपको इन्वेस्ट करना है मिनिमम वो चौदह हज़ार दो सौ पैंतीस रुपये खर्च करने के बाद एक आपको बॉन्ड टाइप में LIC के बॉन्ड आपको मिल जाएंगे। अब दोस्तों LIC ने कितना साइज निकाला और वो कितनी एक्सपेक्टेशन लगा रही है पैसा कमाने के लिए, तो दोस्तों जो LIC ने अपनी बहुत मतलब ज़्यादा बड़ी हिस्सेदारी नहीं कहेंगे, एक छोटी सी हिस्सेदारी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट की है जो कि बीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन करोड़ रुपए की है। और सेंट्रल गवर्नमेंट जो कहती है दोस्तों वो ये कहती है कि हम LIC से कम से कम ढाई से तीन लाख करोड़ रुपए अर्न करेंगे। तो दोस्तों यही होता है कि आप शेयर मार्केट में शेयर खरीद खरीद लेते हैं, क्योंकि दोस्तों LIC जो है, पहले मैं LIC की फुल फॉर्म बता दूं, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, कंपनी नहीं है, कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। तो जो ऑफ और इंडिया है वो हिडन रखते हैं और LIC बहुत अच्छी तरीके से चलती है। इसी का हम हिंदी अनुवाद करें तो भारतीय जीवन बीमा निगम, तो ये LIC की फुल फॉर्म हो जाती है, जिसमें आप एक तरीके से अपना लाइफ इंश्योरेंस करवा सकते हैं, आप अपना एक तरीके से फंड एक सबमिट कर सकते हैं और बहुत अच्छी अच्छी स्कीम है। तो दोस्तों इंडिया की सबसे प्रीमियम और वर्ल्ड की सबसे लार्ज कोई इंश्योरेंस कंपनी है तो वो LIC है। तो इसलिए गवर्नमेंट ने इसकी हिस्सेदारी बेचने का थोड़ा सा मन बनाया है, जिसमें वो LIC के IPO लेके आ रही है और लोग इसमें इंटरेस्ट लें और वो कहीं ना कहीं मतलब 0.00% मालिक बने LIC के। तो इसलिए IPO के द्वारा इसे रिलीज़ किया जा रहा है। तो रिलीजिंग डेट क्या है दोस्तों इसकी, तो 4 मई से लेके 9 मई 2022 तक आप इसमें स्टॉक मतलब जो IPO में वो पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। जो दोस्तों कुछ और कंपनियों की बात करूं कि उनके क्या शेयर मार्केट प्राइस चल रहा है, तो जैसे कि दोस्तों हीरो कॉरपोरेशन का जो एक शेयर का प्राइस है वो पच्चीस सौ रुपये से स्टार्ट होता है। जैसे कि दोस्तों बात करूं एसीसी सीमेंट हो गया, एसीसी कंपनी हो गई, तो उसका जो शेयर मार्केट प्राइस है वो तेईस सौ उनचास रुपये उनचास पैसे है। बात करें दोस्तों टाटा स्टील तो बारह सौ छियासी रुपये सत्तर पैसे। तो इस तरीके से इनके प्राइस सेगमेंट चलते हैं। तो ऐसा नहीं है दोस्तों आप मिनिमम अमाउंट लगाते, लेकिन दोस्तों इसमें आपको टोटल मिला के टाइम वेस्ट अर्निंग अर्न कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप अभी पैसे लगाएं और अभी तुरंत के तुरंत कुछ ऐसा कमाल हो जाए कि यार मैं आज पैसा लगाऊं कल डबल हो जाए, तो ऐसा नहीं होता। आपको एटलीस्ट एक्सपेक्टेड करना चाहिए कि हाँ मैं छः महीने रोक सकता हूँ, तभी आप इसमें IPO में, LIC के IPO में पैसा इन्वेस्ट करें। और आपको ऐसा नहीं लगता कि हाँ यार मुझे कभी भी पैसों की ज़रूरत होती है, तो उन लोगों के लिए LIC IPO share market नहीं बना, क्योंकि आप तुरंत बना रहे हैं। फिर आप पैसा लगाएं तो ऐसी ट्रेंडिंग कंपनियों पर लगाएं जो कि अनएक्सपेक्टेड आपको प्रॉफिट दे देते हो और अनएक्सपेक्टेड आपको लॉस दे देते हो। तो इस वजह से थोड़ा सा बचने की ज़रूरत होती है। लेकिन LIC में या IPO में शेयर मार्केट में लगा रहे हैं, आपके पास सब्र है और आपके पास इतना पैसा है कि हाँ उस पैसे का अमाउंट आपको छः महीने एक साल तक इफेक्ट नहीं डालता, तो दोस्तों ज़रूर लगाइए और वो प्रॉफिट आपको ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट तक देखे जा सकता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।